Hello students, welcome to this fifth lecture of this topic which is moment of inertia. इससे पहले के चार लेक्चर्स बहुत ही बढ़िया थियरी मैंने समझाई है, वो भी आप देखना। और आज हम लोग एग्जाम्पल सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। तो एग्जाम्पल स्टार्ट करने से पहले आपको मैं एक बेसिक सा आइडिया देना चाहता हूँ कि अलग-अलग टाइप के सेक्शंस होते हैं, उसमें से मैं आज रेक्टेंगुलर सेक्शन का एग्जांपल लूँगा। यानी section will be rectangular but वो टी सेक्शन बनेगा। किस तरह से, तो देखो एक यहाँ पे मैं ड्रॉ करता हूँ कि suppose this is web and this is flange. तो फ्लैंज और वेब क्या होता है वो भी समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, because कई बार एग्जाम्स में आपको ड्रॉ करके नहीं देते, बट आपको क्या करेंगे, डायरेक्टली क्वेश्चन लिखेंगे। देखो किस तरह से होता है question. Find I X X and I Y Y of T section having web equals to uh, 60 mm and flange equals to 60 mm and thickness of both is 20 mm। ठीक है, यानी आपको इस टाइप का क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो उसमें आपको ये फिगर नहीं दी होगी, राइट। समझो कि सिर्फ इतना सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या लिखा है, फाइंड आई एक्स एक्स यानी moment of inertia about X X axis and moment of inertia about Y Y axis of T section. तो टी सेक्शन हो सकता है, इसके बदले टी के बदले आई सेक्शन हो सकता है, सी सेक्शन हो सकता है, ई सेक्शन हो सकता है, अलग-अलग टाइप के सेक्शंस हो सकते हैं। ठीक है, बट टी सेक्शन और आई सेक्शन बहुत ही कॉमनली पूछा जाता है, तो इस पे ज़्यादा फोकस करना है। Having web equals to 60, flange equals to 60 and thickness of both is 20 mm। ठीक है, तो अभी पहले समझते हैं वेब क्या है एंड फ्लैंज क्या है। तो जो मैंने फिगर ड्रॉ की थी उसमें जो मैंने ऐसा वर्टिकल ड्रॉ किया था, उस वर्टिकल को हम बोलते हैं web, right. So vertical web है 60 एम एम, तो मैं वेब जो हाइट इसकी होगी वो कितनी होगी, 60 एम एम, इसकी हाइट हो जाएगी 60 एंड थिकनेस आपको दिया है 20, तो ये थिकनेस होगा 20। तो यहाँ पे मैं डायमेंशन लिख देता हूँ, बाकी डायमेंशन जो 60 का डायमेंशन लिखना है वो फ्लेंज ड्रॉ करने के बाद लिखेंगे। ये हो गया 20 एम एम, राइट। स्केल यूज करके नहीं ड्रॉ करोगे तो भी चलेगा, एग्जाम में एग्जामिनर को क्लियरली पता लगना चाहिए, बस इतना। अब आगे देखते हैं फ्ले-, फ्लेंज क्या होता है। तो अब जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ हॉरिजॉन्टल पार्ट, तो ये हो गया फ्लेंज, राइट, ये हो गया फ्लेंज। अब ये टी सेक्शन थोड़ा सा आपको और डिटेल में समझाऊं। टी सेक्शन दिखता, ये तो दिख रहा है टी सेक्शन, बट अगर इसको आप ज्वाइंट करेंगे कहीं तो ये पूरा चैनल कैसा होगा। तो देखो टी अगर ऐसा बन रहा है, ठीक है, ये टी सेक्शन आप देख रहे हैं, बट एक्चुअली में होते कैसे हैं ये, ये चैनल होते हैं, ऐसे लाइंस जाएगी, बड़ी बड़ी लाइंस, राइट। ये क्या शो करती हैं कि ये जो है ये काफ़ी लंबा है, it is having, it is having length, right, इसकी लेंथ काफ़ी है, ये, ये शो करेगी, राइट, इस टाइप का होगा। यानी ये पूरा लंबा चैनल है, उसमें से इन्होंने ये सेक्शन आपको समझाया है, ओनली दिस वन, ये हमने यहाँ पे ड्रॉ किया है। तो इसमें MOMENT OF INERTIA लगने वाला है, तो कहीं ना कहीं बेंडिंग वगैरह, कहीं ना कहीं उसका मोमेंट क्रिएट होगा, तो वो हम लोग इसमें स्टडी करेंगे। आगे देखते हैं कि हम डायमेंशंस लिख देते हैं कि डायमेंशंस कितने हैं। तो यहाँ पे आपको फ्लेंज का जो डायमेंशन है आपको यहाँ पे लिखना है। ये कितना दिया है फ्लेंज का डायमेंशन 60 एम एम, तो यहाँ पे मैंने 60 लिख दिया। थिकनेस तो इसकी भी 20 है सेम।
तो ध्यान से समझना, बहुत ही इसमें इंट्रिंसिक पॉइंट्स होते हैं, यानी छोटे-छोटे पॉइंट्स, बट वो आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने में हेल्प करेंगे। तो एकदम ध्यान से, ये होगा 60 एम एम, क्यों? बिकॉज वेब की लेंथ दी है 60 M M, so web is 60। ये मैंने एक्चुअली सिंपल लिया है, सब इसको ऑलमोस्ट सेम है, 60 60 20 20। ओके, इतना आपको ड्राइंग दिया है। अब जब भी आपको ड्राइंग, जब भी आपको ऐसा इस टॉपिक के एग्जाम्पल्स आते हैं तो सबसे पहले आपको एरिया फाइंड कर लेना है। तो इसके सॉल्यूशन में हम लोग सबसे पहले एरिया फाइंड करेंगे, बट वो एरिया किस तरह से फाइंड करना है, इस फिगर को आपको छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना है। डिवाइड कैसे करेंगे कि अगर मैं यहाँ पे एक लाइन सोचूं तो आपको ये फर्स्ट पार्ट दिखेगा, फ्लेंज का फर्स्ट पार्ट, ठीक है, ये हो जाएगा फर्स्ट पार्ट, ये हो जाएगा सेकंड पार्ट। यानी ड्राइंग को टू पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो मैं यहाँ पे सेकंड पार्ट हो गया ये, हाँ, इसको फर्स्ट ले लो, चलो कोई भी पार्ट को फर्स्ट ले सकते हैं, किसी को भी सेकंड ले सकते हैं, बट मैं इसको फर्स्ट लेता हूँ, इस पार्ट को सेकंड लेता हूँ, ठीक है। आप इसको वन ले सकते हैं, इसको सेकंड पार्ट ले सकते हैं तो भी चलेगा। तो पहले तो एरिया ढूंढना है, उसके लिए हमने इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। तो पहला हम एरिया फाइंड करेंगे, ठीक है, वो एरिया मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है। So A one is the area of first part. वो क्या है, तो फर्स्ट पार्ट आपको देखना है कि फर्स्ट पार्ट का शेप कैसा है, वो सर्कल नहीं है, फर्स्ट पार्ट का शेप है रेक्टेंगल। और रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, product of two sides, adjacent sides, यानी कि 60 और 20 को आपको मल्टीप्लाई करना है, दोनों साइड्स को, आजू-बाजू की साइड्स को, ऑपोजिट साइड को मल्टीप्लाई नहीं करना है, आसपास की साइड को मल्टीप्लाई करना है। तो 60 इंटू 20, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एम एम स्क्वायर, ठीक, simple. Then we will find area of second part. Area of second part is 60 into 20, same dimensions are same, therefore area will also be same. 6 twos are 12, 1200 mm square. This is the area of second part. ठीक है, first part, second part over. Third part तो है ही नहीं, बट कोई ऐसा सेक्शन होता है जिसका 3 पार्ट्स होते हैं, 4 पार्ट्स होते हैं, तो उतने ही एरिया आपको मिलते हैं, जितने पार्ट्स उतने एरिया। उसके बाद अभी आपको एक रेफरेंस एक्सिस सेट करना है।
रेफरेंस एक्सिस सेट करना है, यानी कि एक आपको वाई एक्सिस वर्टिकल डायरेक्शन में रेफरेंस एक्सिस सेट करना है और एक में हॉरिजॉन्टल में सेट करना है। तो देखो वर्टिकल एक्सिस में कौन सा सेट करेंगे, जो सबसे एक्सट्रीम फाइबर तक जाएगा, यानी कि आपका ये हो गया एक ये, ठीक है, ये हो गया एक वर्टिकल एक्सिस का रेफरेंस और एक है एक्स एक्सिस हॉरिजॉन्टल एक्सिस का रेफरेंस, ठीक है, रेफरेंस लाइन। दो रेफरेंस, रेफरेंस लाइन आपको मिली है। अब आपको X one, X two, Y one, Y two, चार चीज़ें आपको ढूंढनी है, ठीक है। हम फोर की फोर ढूंढेंगे। एक्चुअली ज़रूरी नहीं होता कि फोर, यानी ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि एक्स वन एक्स टू सभी में ढूंढना है, वाई वन वाई टू सभी में ढूंढना है, ऐसा ज़रूरी नहीं होता है। बट हम लोग बेसिक से जाएंगे तो हम लोग चारों के चारों फाइंड भी करेंगे, X one X two Y one Y two. उसके बाद में आपको सिमेट्रिक यानी सिमेट्रिसिटी या तो सिमेट्रिकल सेक्शन का कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, तो जिसमें आपको ज़रूर नहीं होता कि X one Y one X two Y two ढूंढना ही है, बट हम बेसिक से जा रहे हैं। तो अभी आप इसको एक्स वन फाइंड करो और बाद में एक्स टू फाइंड करने करेंगे, उसके बाद वाई वन फाइंड करेंगे, उसके बाद वाई टू फाइंड करेंगे। चार चीज़ें हैं, जितने पार्ट्स होते हैं, फर्स्ट पार्ट है उसका X one Y one, second part का X two Y two. X one क्या आएगा वो देखते हैं। तो ये होगा फर्स्ट पार्ट का, ध्यान देना, what is X one? X one is the horizontal distance of, sorry, X one is the horizontal distance between mid point of first part, देखो फर्स्ट पॉइंट पार्ट का mid point, and this Y axis जो हमने रेफरेंस ली है वो, यानी ये एक्सिस, यानी कि आप सोचो कि यहाँ से इसका जो डिस्टेंस होगा वो हो जाएगा एक्स वन। फिर से समझाता हूँ, what is X one? It is the horizontal distance between mid point of first part and the vertical reference axis. Clear? तो एक्स वन क्या आएगा सोचो, 60 पूरा ये लंबाई में है, उसका मिडल लेंगे 60 का half, so it will be 30. So 30 is the distance between this extreme fiber to this mid point, right? So x1 तो मुझे आसानी से मिल गया, which is 30 mm।
X one मिल गया। अब एक्स टू की बात करें, so x two is the distance between mid point of second part and the vertical reference axis, यानी कि एक्स टू क्या आएगा, सेकेंड पार्ट का मिड पॉइंट मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ और ये जो रेफरेंस एक्सिस है उसका डिस्टेंस इससे ऐसा, ठीक है। तो 60 को थोड़ा हटा देते हैं, तो हम अगर इस पे फोकस करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स टू, ये निकाल दो, this will be x two, clear. So it will also, ये भी हो जाएगा थर्टी एम एम। क्यों? क्योंकि आप देखो ये दोनों मिड पॉइंट्स ऑलमोस्ट वर्टिकल में ही है, तो डिस्टेंस तो यहाँ रेफरेंस एक्सिस है, इसका डिस्टेंस मिड पॉइंट्स का सेम ही रहने वाला है। So x one x two same है, ठीक है। ऐसा कब होता है सिमेट्रिक सेक्शन में, वो कॉन्सेप्ट थोड़ा सा बाद में आपको समझाता हूँ, पहले इसको आप ध्यान से समझ लो। वाई वन क्या आएगा, इस पॉइंट का वर्टिकल डिस्टेंस, ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक, this will be y one. Y means आपको वर्टिकल एक्सिस ध्यान रखना है, तो यहाँ पे y one will be the distance between first part का मिड पॉइंट और ये हॉरिजॉन्टल रेफरेंस एक्सिस जो हमने सबसे बॉटम में ड्रॉ की है। तो वाई वन क्या आएगा, 60, इतना डिस्टेंस 60 था और ये टोटल 20 है, 20 का आधा करोगे तो 10 मिलेगा, यानी यहाँ से यहाँ 10 है, ठीक है। ध्यान से, ये पूरा यहाँ से यहाँ 20 है, तो 20 का आधा करेंगे तो ये 10, तो इतना तो 10 हुआ और ये पूरा 60, सो 10 प्लस 60 will be 70 M M, ठीक है। 10 प्लस 60 will be 70 M M. उसके बाद वाई टू, तो ये जो मिडल पॉइंट है उसका डिस्टेंस आपको हॉरिजॉन्टल एक्सिस से फाइंड करना है, वो आ जाएगा वाई टू। और वाई टू कितना आएगा सोच के देखो, ये 60 है, 60 का half, because middle point will be in the centre, middle point बीच में आएगा, तो y two will be 60 by two थर्टी एम एम। तो सिक्सटी लिखो नहीं लिखो, यानी सिक्सटी बाय टू लिखो नहीं लिखो, इट डजेंट मैटर, आपको थर्टी आपका आंसर आना चाहिए। तो आप देखो इसमें जितने पार्ट्स हम बनाते हैं उस सभी पार्ट का एक्स वन और वाई, सॉरी सभी पार्ट्स का एक्स और वाई ढूंढना होता है। यानी फर्स्ट पार्ट का X one Y one, second part का X two Y two, third part होता तो एक्स थ्री वाई थ्री भी ढूंढना होता। क्लियर? तो ये आपको ढूंढना है। उसके बाद आपको X bar Y bar find करना है। क्या फाइंड करना है? एक्स बार ढूंढना है और वाई बार ढूंढना है। और ये क्या होता है? कोऑर्डिनेट होता है। किसका? सी जी का, सेंटर ऑफ ग्रेविटी। कोई बात नहीं, अभी हम देखते हैं इसमें सिमेट्रिक का कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, क्योंकि इनको दोनों को फाइंड करने के लिए हमको दोनों की फॉर्मूलाज अप्लाई करनी पड़ेगी। ठीक है, तो इसमें हम सिमेट्रिक का कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं। तो आप देखो सिमेट्रिक के हिसाब से ये जो टी सेक्शन है, अगर आप उसको इधर वर्ट वाई से आप इसको कट करेंगे, ठीक है, ऐसे वाई से, तो कट करने के बाद इसको ऐसे पलटाएंगे तो ओवरलैप होगा, सेम होगा। जैसे कि हम एग्जाम्पल लेते हैं कि ये हैंड की बात करें, जैसे ये हैंड है, ये रहा, राइट, ऐसा ऐसा हैंड है, तो इसका बीच का जो पार्ट है उसको हम ऐसे कट करके ऐसे ओवरलैप करेंगे तो छुप जाता है पूरा का पूरा, सेम ही है। सो दिस टू हैंड्स को अगर हम प्लेस करेंगे तो सिमेट्रिक होगा। हमारी बॉडी पूरी सिमेट्रिक होती है। सेंटर से आप बॉडी को कट करेंगे, फोल्ड करके देखो सेम लगेगा। यानी कि सिमेट्रिक का कॉन्सेप्ट अगर आप लगाओगे तो उसमें याद क्या रखना है आपको, पहले तो लिख देना है कि this section is symmetric to कौन से एक्सिस से है, वाई एक्सिस। और जब भी वाई एक्सिस से सिमेट्रिक होगा तो आपको एक्स बार मिलेगा, डायरेक्टली मिलेगा विदाउट फॉर्मूला। अगर ये सिमेट्रिक टू एक्स एक्सिस होता तो आपको यहाँ पे वाई बार डायरेक्ट मिलता, फिर फॉर्मूला अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं। ठीक है, तो अभी इसमें वाई एक्सिस से सिमेट्रिक है इसलिए हम डायरेक्टली एक्स बार ढूंढेंगे, और एक्स बार कितना होगा तो उसके लिए आपको ये देखना है कि जो सिमेट्रिक का एक्सिस है, जो सेंटर एक्सिस होता है, चलो ड्रॉ कर देते हैं।
जो सेंटर एक्सिस जो है पूरी, जो सिमेट्रिक का एक्सिस है, उससे इसका रेफरेंस का डिस्टेंस कितना है in X direction, horizontal direction. क्यों? क्योंकि एक्स बार ढूंढना है ना, एक्स मीन्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, तो आपको हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन का एक्सिस ऑफ सिमेट्री से रेफरेंस एक्सिस का डिस्टेंस ढूंढना है, यानी ये होगा एक्स बार। ठीक है, वो तो डायरेक्टली आपको मिलेगा कि 60 का हाफ करेंगे तो 30 आएगा, वही आपका एक्स बार होगा। वेरी क्लियर, एक्स बार की वैल्यू 30 एम एम। थोड़ा डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट है तो ज़रा ध्यान देना अच्छे से। तो यहाँ पे हमको एक्स बार मिल गया, अब हमको वाई बार, एक्स बार इज मिल गया, राइट, एक वाई बार ढूंढना है। तो वाई बार डायरेक्टली कब मिलता, जब ये जो सेक्शन है वो एक्स एक्सिस से सिमेट्रिक होता है। बट, अ, अनफॉर्चुनेटली अगर आप इसको मिडल में से ऐसे कट करेंगे और इसको पलटा के ऐसे ट्राई करेंगे ओवरलैप करने का, तो ओवरलैप नहीं होगा। ठीक है, तो हमको सिमेट्रिक एक्स एक्सिस से तो है नहीं, तो वाई बार डायरेक्टली मिलेगा नहीं। तो वाई बार कैसे ढूंढेंगे, तो उसका फॉर्मूला है Y bar equals to A one Y one plus A two Y two upon A one plus A two. दो पार्ट्स में हमने इसको डिवाइड किया था, इसलिए 1 1 2 2 आया। तीन पार्ट में डिवाइड होता तो यहाँ पे एक्स्ट्रा और आता, क्या आता, ए थ्री वाई थ्री, और नीचे होता प्लस ए थ्री। ठीक है, इसमें अभी वैल्यूज पुट करनी है, तो ए वन की वैल्यू हम देखते हैं 1200, वाई वन की वैल्यू ढूंढे, ऑलरेडी ओके, वाई वन की वैल्यू हमने फाइंड की हुई है which is 70। A to की वैल्यू हमने ढूंढी हुई है, इसलिए मैंने आपको बोला था सबसे पहले ए वन ए टू ढूंढना है, काम लगेगा, राइट, आगे भी काम लगेगा, अभी और भी काफ़ी सारे स्टेप्स बाकी है। सो वन, अ, ये अच्छा, वाई टू की वैल्यू हमारे पास है 30 M M, divide by A one plus A two, वो हो जाएगा 1200 प्लस 1200। ठीक है, तो इसका आपको कैलकुलेट करके देखना है। तो आइए मैं, हम भी कैलकुलेट करके देखते हैं।
तो one two zero zero plus, sorry into seventy, वो आ जाएगा eight four zero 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 plus, फिर से देखते हैं one two zero zero into thirty, वो आ जाएगा three six zero zero zero. Twelve hundred plus twelve hundred, twelve to ज़ा ट्वेंटी फोर और हंड्रेड। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, तो eight four zero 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 plus three six zero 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 will be equal to four zeros, twelve के बाद four zeros divide by two four zero zero करेंगे तो हमारा आंसर लास्ट में आता है फिफ्टी। ठीक है, unit will be M M. So Y bar is fifty, X bar is thirty, Y bar is fifty. ठीक है, इतना हमारा आंसर आया। तो हमने दो चीज़ें फाइंड कर ली। एक्स बार मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, X bar will be, sorry, X bar is thirty M M, Y bar is fifty M M. ठीक है, ये डेटा सब यूज़ होने वाला है आगे जाके, इसलिए यहाँ पे साइड पे लिख दिया। क्लियर? तो जब भी सेक्शन आपको देते हैं तो आपको पहले तो ये डेटाज निकाल लेना है, उसके बाद आपको देखना है सिमेट्रिक किसके किसके एक्सिस से है। हाँ, बट अभी आप, आपको एग्जाम में डायरेक्टली करना हो, ये सब नहीं का फाइंड करना हो। जैसे आप देखो कि ये वाई एक्सिस से सिमेट्रिक है ऑलरेडी, तो आपको एक्स बार तो हमको डायरेक्टली मिल गया, इसलिए X one X two value use नहीं हुई है यहाँ पे। यहाँ कहीं भी देखो X one X two value use नहीं हुई है, सिर्फ कौन सी यूज़ हुई है, वाई वन वाई टू। तो अगर आपको पहले ही अंदाज़ा आ जाता है कि ये किसी ना किसी एक्सिस से सिमेट्रिक है, तो आप फिर जैसे वाई एक्सिस, वाई से वाई सिमेट्रिक है वर्टिकली, तो आप एक्स बार डायरेक्ट मिल सकता है, तो X one X two find करने की ज़रूरत नहीं है। और कर भी दिया तो टाइम कंज्यूम नहीं होगा, करके रख दिया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, तो X one, X two, Y one, Y two, A one, A two, उसके बाद एक्स बार वाई बार, ये सब चीज़ें हमने फाइंड की है। अब उसके बाद हम करेंगे, अभी भी देखो क्वेश्चन तो बहुत, देखो आई एक्स एक्स है और आई वाई वाई है, वो कहीं भी हमको दिख नहीं रहा है, तो उसके लिए हम और आगे जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आई एक्स एक्स फाइंड करने के लिए स्टेप्स।
इसमें हमने सिर्फ एक्स बार वाई बार ढूंढा है, जो आपको ENGINEERING MECHANICS में भी आता है या तो आपको अप्लाइड मैकेनिक्स में आता है, ठीक है। इतना तक आपको आता है 3 मार्क्स में। अब आगे देखते हैं, तो सॉल्यूशन में आपको हम अभी फाइंड करेंगे आई एक्स एक्स कैसे मिलेगा। तो आई एक्स एक्स दो पार्ट से मिलेगा, एक तो फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट। यानी आई एक्स एक्स जो है वो कैसे मिलेगा हमको, आई एक्स एक्स मिलेगा I X X one plus I X X two. दोनों पार्ट के आई एक्स एक्स आप प्लस करेंगे तो आपको आई एक्स एक्स मिलेगा। यानी फर्स्ट पार्ट का आई एक्स एक्स और सेकंड पार्ट का आई एक्स एक्स आप प्लस करोगे तो आपको आई एक्स एक्स मिलेगा। क्लियर? तो हम पहले I X X one find करेंगे। तो what is I X X one? It will be I G plus A H square, या तो यहाँ पे ए वन लिखता हूँ तो मोर क्लियर होगा ज़्यादा। तो ये हमारा फॉर्मूला है I X X one equals to I G plus A H square. और आई जी का फॉर्मूला होगा B D cube by twelve. Formula लिख देता हूँ यहाँ पे। जब भी आप एक्स एक्सिस के बारे में बात करेंगे तो फॉर्मूला हो जाएगा आई जी का B D cube by twelve. जब भी आप एक्स एक्स एक्सिस की बात करेंगे तो फॉर्मूला हो जाएगा आई जी का B D cube by twelve. और अगर आप वाई वाई एक्सिस की बात करेंगे, कब बात करेंगे उसकी, when we have to find I Y Y, ठीक है, वो ये सब लिखने के बाद इसको रब करूंगा, उसके बाद हम लोग आई वाई वाई पर जाएंगे। सो आई वाई वाई एक्सिस फाइंड करने के लिए आपको हो जाएगा I G equals to D B cube by twelve, ठीक है। तो दो फॉर्मूलाज ध्यान से, हाँ, अब ये फॉर्मूलाज कब यूज़ होते हैं, जब हमको रेक्टेंगुलर सेक्शन में कुछ चीज़ दिखती है। जैसे आप देखो ये भी रेक्टेंगल में है, ये भी रेक्टेंगल में है, तभी हम ये B D cube by twelve और D B cube by twelve use कर सकते हैं। बट अगर ये सर्कुलर सेक्शन है तो ये दोनों फॉर्मूलाज के बदले कुछ और यूज़ होगा जो हम आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। तो आई जी लिख दिया B D cube by twelve, A one क्यों वन लिया, because ये फर्स्ट पार्ट की बात कर रहे हैं। सो ए वन हमारा क्या है, 1200 अब एच की बात, what is H? H हर एक फॉर्मूला में चेंज होगा, एच का कोई फॉर्मूला फिक्स नहीं है। आई एक्स एक्स वन में एच की फॉर्मूला कुछ और होगी, आई एक्स एक्स टू में एच की फॉर्मूला कुछ और होगी। इसी तरह से आई वाई वाई वन में अलग होगा, आई वाई वाई टू में एच की फॉर्मूला अलग। तो एच की फॉर्मूला आपको हर एक में बनानी पड़ेगी। कैसे बनाएंगे? तो एच का फॉर्मूला क्या बनेगा उसके लिए आपको यहाँ पे देखना है। यहाँ पे एक्स एक्स लिखा है, देखो पहले तो एच के बदले मैं ब्रैकेट बनाता हूँ और यहाँ पे स्क्वायर कर दिया, मतलब कि एच की वैल्यू मैं ब्रैकेट के अंदर लिखूंगा। अब इसमें क्या लिखेंगे तो देखो पहले यहाँ पे एक्स एक्स लिखा है तो यहाँ पे मैं उल्टा लिखूंगा वाई वाई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे वन लिखा है तो मैं वो वन इसके पास में लिख दूंगा। और अब क्या करूंगा, इतना ओवर इसमें से ये एक दो तीन में से हमको एक दो और तीन मिल गया। अब बाकी का क्या होगा, एक माइनस रखना है साइन और एक y के ऊपर बार रखना है, ठीक है, क्लियर। फिर से बताता हूँ, एक्स एक्स इसलिए वाई वाई, वन इसलिए यहाँ पे वन, यहाँ वन नहीं रखना है आपको, यहाँ पे वन लिखना है तो भी चलेगा, ठीक है। और अगर आप ऐसा लिखते हैं जैसे मैं बताता हूँ आपको, यहाँ पे वन लिखा, ठीक है, ये सब वैसा ही, यहाँ पे वन लिखा तो यहाँ पे माइनस करके यहाँ बार कर दो, जहाँ पे वन लिखते हैं तो उसके दूसरे वाले वाई में आपको बार करना है। आंसर सेम होगा देखो, क्योंकि स्क्वायर है ना, तो भले इसका आंसर प्लस में हो माइनस में हो, उसका स्क्वायर करेंगे तो आंसर तो पॉजिटिव ही होने वाला है। इसलिए उस इट, इट डजेंट मैटर कि आप क्या पहले लिखते हैं, बट करेक्ट वैल्यू पुट करना इंपॉर्टेंट है। ओके, अब आगे दे जाते हैं। बी क्या है, फर्स्ट पार्ट का बी क्या है? फर्स्ट पार्ट का बी है सिक्सटी, राइट। फर्स्ट पार्ट का बी है सिक्सटी। फर्स्ट पार्ट का डी कितना है? फर्स्ट पार्ट का डी है ट्वेंटी। फर्स्ट पार्ट का D twenty cube upon twelve plus, ये पूरा एक ब्रैकेट में डाल देता हूँ मैं, ठीक है, तो क्या कंफ्यूजन ना हो ब्रैकेट में। Twelve hundred as it is. Y one की वैल्यू क्या है, तो आपको व्हाइट बोर्ड पे दिख रहा है, Y one is seventy, Y bar is कहाँ गया, ये रहा fifty, Y bar is fifty. Once again अब फिर से कैलसी में सॉल्व करते हैं। Sixty into twenty तो वो आ गया हमारा four eight zero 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 divide by twelve, ठीक है। अब सेवन, ये तो मैं ऐसा ही लिखता हूँ, seventy minus fifty twenty, twenty का स्क्वायर फोर हंड्रेड, करके देखना कैलसी में, ट्वेंटी का स्क्वायर होगा फोर हंड्रेड, ठीक है। अब ये इसको डिवाइड बाय ट्वेल्व करेंगे तो ये होगा forty thousand, twelve hundred into four hundred, ये हो जाएगा four eight zero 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 zero, clear. उसके बाद आगे करते हैं तो four eight four time zero plus four zero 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 zero, तो ये आ जाएगा five two zero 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 zero. तो हम जब देखते हैं इसको तो हमेशा ऐसा देखा जाता है कि ये सिक्स डिजिट्स में आता है। मोस्टली नाइन्टी परसेंट केसेस में जो भी आई एक्स एक्स वन हो या आई एक्स एक्स टू हो या जो भी हम फाइंड करते उसका आंसर मोस्टली सिक्स डिजिट्स में आता होता है। नहीं आएगा तो एक बार फिर से चेक कर लेना, बट नाइन्टी परसेंट केसेस में आता है, टेन परसेंट केसेस में नहीं भी आ सकता है। तो ये अभी आई एक्स एक्स वन जो आपको मिला उसका यूनिट क्या आएगा, M M raise to four. क्यों एम एम लिखा? लेक्चर नंबर वन में तो मीटर्स रेस टू फोर बताया था, क्योंकि यहाँ पे सब एम एम में है, वहाँ पे भी, और ये थिकनेस भी एम एम में है, इसलिए मैंने यहाँ पे एम एम लिखा है। तो ये आपका हो गया I X X one, clear, I X X one. चलो वो भी एक साइड पे लिख देते हैं। अब फॉर्मूलाज की ज़रूरत ठीक है, रखता हूँ उसको। अब आई एक्स एक्स वन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, एक ऐसा पार्टीशन कर देते हैं। I X X one is fifty two into ten raise to one two three four, कितने ज़ीरो है उतना टेन रेस टू उसके ऊपर पावर लिख देना है, M M raise to four, ठीक है। ये हमको रिजल्ट मिला।
और अगर आपको टेन रेस टू फाइव लिखना है यहाँ पे, तो यहाँ पे फाइव पॉइंट टू लिखना पड़ेगा, ठीक है। ओके, अभी हम I x x two find करेंगे। देखो ये मिल गया, आई एक्स एक्स वन मिल गया, ये है। अब आई एक्स एक्स टू ढूंढ लेंगे, उसके बाद दोनों को प्लस करेंगे तब आई एक्स एक्स मिलेगा, ठीक है। तो चलो वो भी हम देखते हैं। तो अभी हम आई एक्स एक्स टू की बात करेंगे, तो यहाँ पे एरिया टू। अब आई एक्स एक्स टू, जब भी एक्स एक्स एक्सिस की बात करेंगे तो हमेशा B D cube by twelve I G की फॉर्मूला होगी, तो मैं लिखता हूँ B D cube by twelve, area of second part is A two, sorry, area of second part is twelve hundred. अब एच की वैल्यू फिर बनानी पड़ेगी, तो पहले एच के बदले ब्रैकेट लिख के एच के ऊपर जो स्क्वायर है वो लिख दिया। अब एच की जो फॉर्मूला बनेगा वो हम ब्रैकेट में लिखेंगे। तो अभी इसमें देखो दो एक्स है, यानी यहाँ पे आपको दो वाई लिखने हैं। अब टू भी है यहाँ पे, तो या तो आप यहाँ टू लिखो या तो यहाँ टू लिखो, दोनों में से कहीं भी टू लिख सकते हैं, दोनों में से कहीं भी। यानी हम <clears throat> अभी यहाँ पे टू लिख देते हैं, ठीक है, और यहाँ पे माइनस आएगा, यहाँ पे बार आएगा, ठीक है। तो चलो अभी आगे करते हैं। सेकंड पार्ट का बी कितना है? सेकंड पार्ट का बी है ट्वेंटी, सेकंड पार्ट का बी ट्वेंटी, तो ये twenty. D depth, second part का डेप्थ है सिक्सटी, लिखा हुआ था पहले, मैंने रब कर दिया। सेकंड पार्ट का डेप्थ है सिक्सटी, ठीक है, तो यहाँ पे सिक्सटी का cube divide by twelve plus twelve hundred Y bar की वैल्यू फिफ्टी, वाई टू की वैल्यू थर्टी, राइट। आगे सॉल्व करते हैं, तो twenty into sixty cube, twenty into sixty cube will be four three two zero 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 four zero है, डिवाइड बाय ट्वेल्व, Fifty minus thirty twenty, twenty का स्क्वायर फोर हंड्रेड। अब ये जो हमारा आंसर आया है उसको डिवाइड बाय ट्वेल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा थ्री सिक्स फोर टाइम ज़ीरो, और ट्वेल्व हंड्रेड इंटू फोर हंड्रेड करेंगे वो आ जाएगा four eight zero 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 zero. अब दोनों को प्लस करेंगे तो हमारा आंसर आएगा eight four zero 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 zero. तो ये भी सिक्स डिजिट्स में आता है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया I X X two, unit will be M M raise to four. Clear? तो आई एक्स एक्स टू हम यहाँ पे लिख देंगे तो वो हो जाएगा eighty four into ten raise to four M M raise to four. Clear? Okay. अब लास्ट में हमको आई एक्स एक्स ढूंढना है, तो आई एक्स एक्स क्या आएगा, तो उसका फॉर्मूला में वैल्यूज पुट करेंगे। पहले आई एक्स, पहले फॉर्मूला लिखता हूँ, I X X one plus I X X two. I X X one कितना है, fifty two into ten raise to four, और आई एक्स एक्स टू है eighty four into ten raise to four. ठीक है, दोनों को हम ऐड करते हैं तो वो आ जाएगा one three six zero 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 zero, यानी ये हो जाएगा one point three six one two three four five six into ten raise to six M M raise to four. ठीक है, one point three into one point three six into ten raise to six M M raise to four, ये हो जाएगा आई एक्स एक्स का आंसर, यानी आई एक्स एक्स आपको मिल गया, इतना इतना आपको मिल गया, ठीक है, ये वाला। अब आई वाई वाई ढूंढना बाकी है, कोई बात नहीं, सेम स्टेप्स है, बट आपको अब वाई वाई की बात करेंगे तो ये वाला आई जी के बदले फॉर्मूला आएगा D B cube by twelve. ठीक है, तो वो भी फाइंड करेंगे, थोड़ा रब कर देते हैं।
ओके, स्टार्ट करते हैं। आई वाई वाई का फॉर्मूला पहले लिख देते हैं। I Y Y equals to I Y Y one plus I Y Y two. ठीक है, I Y Y one find करेंगे, क्या होगा? I G plus A one H square. First part. Y Y axis की बात करें तो आई जी की फॉर्मूला हो जाएगी D B cube by twelve, तो D B cube by twelve, area A one twelve hundred, H की फॉर्मूला इसमें फिर से चेंज होगी तो ब्रैकेट लिख दिया और एच की जो फॉर्मूला है वो ब्रैकेट के अंदर लिखूंगा। तो अभी देखो फिर से इसमें वाई वाई है, दो बार वाई है तो यहाँ पे दो बार एक्स आना चाहिए, बीच में माइनस तो रहेगा ही। अब एक वन है, वन दिया है तो या तो मैं यहाँ वन लिख सकता हूँ या तो यहाँ वन लिख सकता हूँ। मैं यहाँ लिख देता हूँ वन और दूसरे एक्स के ऊपर मैं बार लिखता हूँ। ठीक है, तो चलो वैल्यूज पुट करते हैं। डी जो है, अब देखो फर्स्ट पार्ट की बात कर रहे हैं, सो डी की वैल्यू फर्स्ट पार्ट की कितनी है? ट्वेंटी, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा ट्वेंटी। फर्स्ट पार्ट का बी ब्रेथ बी सिक्सटी, तो ये हो जाएगा सिक्सटी का क्यूब डिवाइड बाय ट्वेल्व, बाकी सब वही। एक्स वन की वैल्यू थर्टी, देखो थर्टी है, और एक्स बार की वैल्यू भी थर्टी है। अब कई बुक्स में इसमें शॉर्टकट्स होते हैं, कई बुक्स में ऐसा देखोगे आप कि आई वाई वाई वन जब फाइंड कर रहे होंगे तो प्लस के बाद जो भी लिखा है ना, यानी ये ब्रैकेट, वो लिखते ही नहीं है, सिर्फ आपको इसका सॉल्यूशन देते हैं। ठीक है, तो शॉर्टकट्स है, हमारा भी वही होने वाला है, बट हमने पूरा मेथड से किया है। तो देखो थर्टी माइनस, अच्छा अभी आगे चलते हैं, चलो स्टेप बाय स्टेप करेंगे, so no confusion will be created. So इसका कैलकुलेशन करते हैं, twenty into sixty cube Four three two zero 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 divide by twelve plus, अब देखो यहाँ पे क्या होने वाला है, थर्टी माइनस थर्टी ज़ीरो होगा, तो ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो होगा, zero into twelve hundred zero, zero के साथ कुछ भी मल्टीप्लाई करो ज़ीरो, यानी ये पूरा का पूरा ब्रैकेट ज़ीरो। इसलिए कई बुक्स में इसको लिखते ही नहीं है, ठीक है, बट आप लिखो तो मार्क्स कोई कट नहीं कर सकेगा। तब इसको डिवाइड करते हैं ट्वेल्व से, तो ये हो जाएगा three six zero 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 plus zero लिख दो, तो final answer will be three six four times zero M M raise to four. So this is the value of I Y Y one. Clear? क्योंकि जब भी आप सिमेट्रिसिटी, जब भी सिमेट्रिक एक्सिस देखोगे ना, तो आपको यहाँ पे ज़ीरो आने के गुंजाइश दिखेगी, ज़ीरो will come H की वैल्यू, ठीक है। तो जब भी सपोज के वर्टिकल एक्सिस वाई एक्सिस से सिमेट्रिक है, तो वाई वाई के टाइम पे आपको एच की वैल्यू ज़ीरो मिलेगी, और अगर ये एक्स एक्स से सिमेट्रिक है तो एक्स एक्स के टाइम पे जब हम I X X one find करेंगे, I X X two find करेंगे, तब आपको एच की वैल्यू ज़ीरो मिलेगी, ठीक है। चलो, तो आई वाई वाई वन की वैल्यू भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, तो वो हो गया three six four times zero M M raise to four. कितना सारा डेटा निकल रहा है। अब हम I Y Y two find करेंगे, बस लास्ट स्टेप है। बहुत लंबा वीडियो बन रहा है क्योंकि एग्जाम्पल इतना लंबा, डिटेल में जाएँगे तो काफ़ी लंबा एग्जाम्पल है। एक एक पॉइंट हमने ध्यान से कवर किए हैं। एक वीडियो देखें बट ऐसा देखें कि दूसरे दस एग्जाम्पल सॉल्व कर सकें। So it is worth watching, right. बाकी दूसरे कई चैनल्स में आपको ऐसे दिखेंगे बहुत ही फास्ट करवाते हैं, वो सब में नहीं। I Y Y two find करेंगे, वो हो जाएगा I G plus A two H square. Y Y axis है इसलिए आई जी की वैल्यू आएगी, फॉर्मूला आएगा D B cube by twelve. So D B cube by twelve plus A two H की फॉर्मूला हम ब्रैकेट में लिखेंगे, तो क्या आएगा, एच की फॉर्मूला क्या बनेगी, वाई वाई, इसलिए एक्स एक्स माइनस टू है, इसलिए इन दोनों में से किसी भी एक के नीचे आपको टू लिखना है। मैं यहाँ टू लिखता हूँ। तो दूसरे एक्स में हम वाई, अ, बार लिखेंगे, क्योंकि एक को आपने टू दे दिया या वन दे दिया, जो भी देना हो आपने एक को दे दिया, दूसरे के ऊपर बार लिख देना है। डी फॉर सेकंड पार्ट, देखो फिर से सिक्सटी, रब नहीं करना था है ना, कोई बात नहीं, लिख देते हैं sixty, right. D is sixty for second part. Breadth क्या है सेकंड पार्ट की, ट्वेंटी, क्योंकि ब्रेथ हमेशा हॉरिजॉन्टल होता है, डी हमेशा वर्टिकल होता है। तो बी आपका ट्वेंटी है, twenty cube divide by twelve plus A two twelve hundred, X two X bar में देखो क्या हो रहा है, एक्स टू की वैल्यू है थर्टी, एक्स बार की वैल्यू है थर्टी। तो अब हम इसको फाइंड करते हैं, तो सिक्सटी इंटू ट्वेंटी क्यूब ये हो जाएगा four eight zero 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 divide by twelve plus twelve hundred, thirty minus thirty again zero का स्क्वायर will be zero, twelve hundred के साथ ज़ीरो मल्टीप्लाई में है यानी वो पूरा ज़ीरो, तो ये हो जाएगा four eight zero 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 divide by twelve plus zero. तो इसको डिवाइड बाय ट्वेल्व करेंगे तो ये आता है four, four times zero. Clear? Sixty into twenty बराबर, परफेक्ट कैलकुलेशन। तो ये हो गया फोर फोर्टी थाउजेंड, कोई बात नहीं, M M raise to four. Clear? So I Y Y one ढूंढा, आई वाई वाई टू ढूंढा। अभी दोनों का हमको क्या करना है, एडिशन, यानी ये अभी आई वाई वाई वन और आई वाई वाई टू में वैल्यूज डाल देंगे। So I Y Y equals to I Y Y one plus I Y Y two. I Y Y one <laughs> वन था, लिखा नहीं था, तो ये हो जाएगा three six ten raise to four plus I Y Y two four into ten raise to four, ठीक है, लिख सकते हैं। इसको आप प्लस करके देखो तो ये हो जाएगा forty into ten raise to four, ठीक है, forty into ten raise to four, नहीं एक मिनट, हाँ right, forty into ten raise to four, और इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं four into ten raise to five M M raise to four, right. तो इसके साथ ये सम पूरा हुआ है। आई एक्स एक्स भी हमने फाइंड किया, आई वाई वाई भी हमने फाइंड किया। तो कई यूनिवर्सिटीज़ में ये क्वेश्चन, यानी इतना बड़ा इस टाइप का क्वेश्चन आपको सेवन मार्क्स में पूछते हैं, बट कई में फोर मार्क्स का भी पूछते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको इतना बड़ा वीडियो बनाने का मकसद जो मेरा था कि आपको समझ आए, वो आपको समझ आया होगा। और भी डाउट्स है, इवन टी सेक्शन के बाद का जो नेक्स्ट लेक्चर मैं लूँगा उसमें हम I section की बात करेंगे, उसके नेक्स्ट में हम लोग एल सेक्शन की बात करेंगे। टी, एल और आई, ये तीन सेक्शंस आपके क्लियर हो जाएँगे तो आपको ये टॉपिक बहुत ही अच्छे से समझ आएगा और आप एग्जाम्पल्स कोई भी सॉल्व कर सकेंगे। I hope you are understanding the way I teach, और उसमें और भी कोई इम्प्रूवमेंट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। वॉइस का प्रॉब्लम हो रहा था, मुझे बच्चों ने लिखा तो मैंने उसका क्लियर किया, राइट। Thanks for watching. और भी।